Hello dear parents, welcome back to my channel hamsafarjourneyabida। तो आज मैं आपके साथ आपके ही घर के छोटे बच्चों के लिए बहुत ही ज़्यादा healthy and tasty weight gain recipe share करने जा रही हूँ। और दोस्तों, इस रेसिपी को हम पालक से बनाएंगे। अगर आप बच्चों को नियमित रूप से पालक खिलाते हैं तो ये बच्चों के शारीरिक और मानसिक विकास को भी काफ़ी तेज़ी से बढ़ाने में उनकी मदद करता है। वैसे तो पालक के अनेकों गुण हैं और इसके सेवन से बच्चों की इम्यूनिटी बूस्ट होती है और हड्डियां भी मजबूत होती हैं। साथ ही आंखों की रोशनी भी काफ़ी तेज़ी से बढ़ती है और इसमें आयरन की भी मात्रा भरपूर होती है। तो चलिए फ्रेंड्स, इस रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। इस हेल्दी रेसिपी को बनाने के लिए हमने यहाँ 8 से 10 पत्ते पालक के लिए हैं, एकदम फ्रेश पालक के पत्ते लिए हैं और इसे अच्छे से वॉश कर लिया है। साथ ही यहाँ ले रहे हैं 2 चम्मच गेहूं का दलिया और नेक्स्ट जो लिया है वह है मूंग की दाल छिलके वाली। आप चाहें तो बिना छिलके वाली भी ले सकते हैं और इसे बारीक बारीक टुकड़ों में कट कर लिया है। और देखिए दोस्तों, इस फूड को बनाने के लिए सारे इंग्रेडिएंट्स भी तैयार कर लिए हैं। इसमें सबसे पहले हम डाल देंगे एक छोटा चम्मच घी और इसे मेल्ट होने देंगे। तो ये देखिए दोस्तों, घी गर्म हो गया है और अब इसमें ऐड करेंगे एक पिंच जीरा और थोड़ा सा ये चटक जाए तो इसमें ऐड करेंगे एक कली लहसुन की। इसे भी बारीक टुकड़ों में कट कर लिया है, इसे भी हम डाल देंगे। और इसमें ऐड करेंगे एक छोटी सी प्याज, इसे भी बारीक टुकड़ों में काट लिया है। अब इसे 8 से 10 सेकेंड के लिए भून लेंगे। तो देखिए, अब इसी टाइम पर हम डालेंगे गेहूं का दलिया। आप चाहे तो इसे वॉश भी कर ले। और फ्रेंड्स, अगर आप लहसुन या प्याज नहीं डालना चाहते तो इट्स ऑल राइट, इसे आप स्किप भी कर सकते हैं। और फ्रेंड्स, यह बहुत टेस्टी दलिया बनकर तैयार होता है। बच्चे के साथ साथ आपको भी इसे खाने का मन करेगा, इतनी स्वादिष्ट बनती है यह दलिया की खिचड़ी। तो अब इसी टाइम पर हम ऐड कर देंगे मूंग की दाल। इसे मैंने वॉश कर लिया है, इसे भी हम कुकर में डाल देंगे और इसे भी हम घी के साथ भून लेंगे 1 से 2 मिनट के लिए, बिल्कुल मीडियम फ्लेम पर। और देखें, ये अच्छे से भून चुका है। अब नेक्स्ट डालेंगे कटा हुआ पालक और सभी चीज़ों को अच्छे से भून लेंगे मीडियम फ्लेम पर। इसमें अब डालेंगे 1 से 2 गिलास पानी और सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
एक पिंच हल्दी और इतनी ही क्वांटिटी में काली मिर्च का पाउडर भी ऐड करेंगे। मिक्स हो जाने के बाद एक पिंच सॉल्ट ऐड करेंगे और इन सभी चीज़ों को अब अच्छे से मिला लेंगे। अब हम कुकर का ढक्कन लगाकर चार से पाँच सीटी लगने देंगे। चार से पाँच सीटी लग चुकी है फ्रेंड्स, इसका ढक्कन अब खोलकर हम चेक कर लेंगे। तो देखिए यह हो चुका है। अब इसे हम मैशर की हेल्प से दरदरा मैश कर लेंगे ताकि बच्चे इसे अच्छे से चबा सके। सभी चीज़ें अच्छे से मैश हो गई हैं और अब ये हमारा हेल्दी baby food बनकर तैयार है छोटे बच्चों के लिए। तो चलिए फ्रेंड्स, इसे अब हम सर्विंग बॉल में निकाल लेते हैं। और आप इसे लंच या फिर डिनर में बनाकर बच्चे को खिला सकते हैं। ये आयरन एंड कैल्शियम से भरपूर रेसिपी है और यह बहुत ही ज़्यादा टेस्टी एंड हेल्दी रेसिपी है। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं अगले वीडियो में। तो कैसी लगी आपको आज की ये रेसिपी कमेंट करके ज़रूर बताएँ। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you for watching.